लोग बहुत ही अच्छे होंगे। अ, तो देखो बच्चों, आज हमारे पास इस चैप्टर का सेकंड लेक्चर है। कल हमने फर्स्ट लेक्चर में बहुत सारी बातें सीखी थी, जिसमें हमने देखा था कि Chemical Reaction क्या होती है, रिएक्टेंट क्या होते हैं, प्रोडक्ट क्या होते हैं। उसके अलावा हमने देखे थे कि किन-किन चीज़ों से हम लोग एक Chemical Reaction को कैरेक्टराइज कर देते हैं। कल हमने सिर्फ इवोल्यूशन ऑफ गैस के बारे में पढ़ा था कि जब भी एक Chemical Reaction होती है तो कोई ना कोई गैस निकलती हुई दिखती है। अब और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जिनसे हमें पता लगता है कि Chemical Reaction हो रही है। जैसे कई बारी प्रेसिपिटेट बनता है, तो किसी का डाउट आया था कि मैम प्रेसिपिटेट बता दो क्या होता है। उसके बाद कई बारी टेम्परेचर चेंज होता है, तो किसी का डाउट आया था कि मैम बता दो टेम्परेचर चेंज से कैसे पता लगेगा, मतलब क्या होता है टेम्परेचर चेंज। तो उसके अलावा बहुत सारे ऐसे फैक्टर्स हैं, बहुत सारी ऐसी करेक्टरिस्टिक्स है जो हमें देखने को मिलती है जब भी एक Chemical Reaction होती है। वो सारी करेक्टरिस्टिक्स के बारे में आज हम लोग पढ़ेंगे। तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्लास है। हमेशा की तरह बच्चों हम लोग, मैं यही बोलूंगी आप लोगों को कि एक कॉपी और एक पेन जरूर उठा के बैठो, जो मैं बता रही हूँ उसको नोट डाउन जरूर करो, अपने नोट जरूर बनाओ, क्योंकि मेरे नोट्स में से समझ आए ना आए, लेकिन एग्जाम टाइम पे जब पढ़ोगे, उसको लर्न करोगे, चीजों को रिवाइज करोगे, तो अपने नोट्स बहुत ही इजीली समझ में आएंगे। ठीक है, अब चलते हैं अपने टॉपिक पे। देखो, हम अगला फैक्टर ये है फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। ठीक है, फॉर्मेशन ऑफ प्रेसिपिटेट। अब ये प्रेसिपिटेट क्या होता है, है ना। जैसे आपने देखा होगा, जैसे मेरे पास क्या था, सपोज दो क्लियर सॉल्यूशन थे। क्लियर सॉल्यूशन मतलब बिल्कुल पानी के जैसे, लग ही नहीं रहा था कि वो पानी के अलावा और कुछ भी है, वो पानी ही लग रहे थे। ठीक है, मेरे पास क्लियर सॉल्यूशन थे। जब मैंने उन दोनों क्लियर सॉल्यूशन को मिक्स किया तो कुछ कलरफुल सा सब्सटेंस बनने लग गया, तो कुछ कलरफुल सा सब्सटेंस बनने लग गया। और वो सब्सटेंस क्या था, कोई सॉलिड था, मतलब अलग, जैसे, अ, सपोज करो कोई पाउडर सा बनने लग गया सॉल्यूशन के अंदर, जो नया सब्सटेंस और बहुत ही कलरफुल सा है। कभी येलो कलर का होता है, कभी रेड कलर का, कभी व्हाइट कलर का, कभी ब्राउन कलर का, अलग-अलग कलर के वो होते हैं। अब वो जो नया सब्सटेंस सॉलिड बनाना, उसी को मैं प्रेसिपिटेट बोलती हूँ केमिस्ट्री में। क्या बोलती हूँ? प्रेसिपिटेट। क्लियर नहीं हुआ? आइए जरा इस फिगर को देखिए और फिर पहचानिए कि क्या आपको समझ में आ रहा है प्रेसिपिटेट क्या होता है। इसको देखिए, ध्यान से देखना बच्चों। दो क्लियर सॉल्यूशन थे, उन दोनों को मिक्स किया तो देखो येलो कलर का एक सॉलिड सब्सटेंस बन गया एकदम से। आप बोलोगे कोई जादू हो गया क्या मैम इसमें, जो एक येलो कलर का सब्सटेंस बनने लग गया। सभी को दिख रहा है? जल्दी से बताओ बच्चे, दिख रहा है ना? दोनों क्लियर सॉल्यूशन थे, क्लियर सॉल्यूशन को मिक्स किया तो येलो कलर का सब्सटेंस बनने लग गया। दिख रहा है ना बेटा सभी को? जल्दी से देखो। अब ये येलो कलर का सब्सटेंस क्या है? ये और कुछ भी नहीं बल्कि एक प्रेसिपिटेट ही तो है।
तो प्रेसिपिटेट क्या है? सॉल्यूशन जो कि बिल्कुल क्लियर था पानी की तरह, अब उसमें पानी नहीं रहा, वैसे वो पानी था नहीं, उसमें किसी भी केमिकल का कोई सॉल्यूशन था, उन दोनों को मैंने मिक्स किया, अकेला पानी था, अकेला पानी जैसा सॉल्यूशन था, पानी नहीं था, मैं बोल रही हूँ कोई केमिकल, कोई सॉल्यूशन था जिसमें केमिकल था, दोनों को मिक्स किया और मिक्स करते ही देखो एक नया येलो कलर का सब्सटेंस पाउडर साइज के अंदर बन गया और पूरा सॉल्यूशन देखो ऐसे येलो येलो हो गया, पाउडर सा बन जाता है इसके अंदर। क्या बन जाता है? पाउडर सा बन जाता है। इसी येलो कलर के पाउडर को हम लोग बोलते हैं लेड आयोडाइड। उससे पहले बच्चों प्रेसिपिटेट समझ में आया कि प्रेसिपिटेट क्या होता है? प्रेसिपिटेट समझ में आया? तो प्रेसिपिटेट क्या होता है? It is a solid product which separates out from the solution during a chemical reaction. कोई पूछे व्हाट इज प्रेसिपिटेट, तो बस यही डेफिनेशन लिखाना, उसको बोलना कि जब हम एक Chemical Reaction कराते हैं तो कई बार एक सॉलिड सब्सटेंस अलग होता हुआ दिखता है, वही सॉलिड सब्सटेंस क्या होता है? प्रेसिपिटेट होता है। क्या होता है बच्चे? प्रेसिपिटेट होता है। इसका सबसे पहला एग्जाम्पल है ये, जिसमें मेरा येलो कलर का, पीले कलर का प्रेसिपिटेट बन रहा है। आप देख सकते हो दोनों बिल्कुल क्लियर सॉल्यूशन से दोनों को मिक्स किया, येलो प्रेसिपिटेट बन गया। या फिर वो आपको करके भी दिखा रहा है एक्सपेरिमेंट, दोनों बिल्कुल क्लियर सॉल्यूशन थे, जैसे ही इसको इसमें डाला तो येलो कलर का प्रेसिपिटेट बन गया। अब बहुत से बच्चों के माइंड में क्वेश्चन आता है कि मैम इसको ही क्यों इसमें डाला, इसको भी तो इसमें डाल सकते थे, डाल सकते थे, तब भी ऐसा होता। चाहे इसको इसमें डालो चाहे इसको इसमें डालो, येलो कलर का प्रेसिपिटेट बनेगा ही बनेगा। अब इसका सबसे पहला एग्जाम्पल है, हम दो सॉल्यूशंस लेते हैं, एक होता है बच्चों लेड नाइट्रेट, एक होता है लेड नाइट्रेट और दूसरा होता है पोटेशियम आयोडाइड। एक होता है लेड नाइट्रेट और दूसरा होता है पोटेशियम आयोडाइड। क्या होता है बच्चे? पोटेशियम आयोडाइड। जब दोनों को मिक्स करते हैं, लेड नाइट्रेट और पोटेशियम आयोडाइड, इधर लिखती हूं मैं, हमने क्या किया, एक में तो लेड नाइट्रेट का सॉल्यूशन बनाया और एक में पोटेशियम आयोडाइड का सॉल्यूशन बनाया। दोनों बिल्कुल क्लियर सॉल्यूशन थे पानी की तरह, दोनों बिल्कुल क्लियर सॉल्यूशन थे पानी की तरह, ठीक है। अब या तो मैं लेड नाइट्रेट का सॉल्यूशन उठाऊं और इसमें डाल दूं, या फिर मैं पोटेशियम आयोडाइड उठाऊं और लेड नाइट्रेट में डाल दूं।
होगा क्या, मेरे पास लेड आयोडाइड की फॉर्मेशन हो जाती है, मेरे पास लेड आयोडाइड की फॉर्मेशन हो जाती है। और ये जो लेड आयोडाइड की, ये जो लेड आयोडाइड है वो येलो कलर का है। कौन से कलर का है बेटा? वो येलो कलर का है जो सॉलिड बना देता है। क्या बना देता है? सॉलिड बना देता है। तो बेसिकली मेरे पास दोनों क्लियर सॉल्यूशन थे, दोनों को मिक्स किया, एक येलो कलर का सॉलिड बन गया। वो सॉलिड क्या है? प्रेसिपिटेट है। क्या है बच्चे? प्रेसिपिटेट है। ठीक है, अब आता है क्वेश्चन कि लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या है। चलो बताओ, होमवर्क करके आए हो ना, जल्दी से मुझे आंसर बताओ कमेंट सेक्शन में कि लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या है। जल्दी से बताइए बच्चे, लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या है? पोटेशियम बताती हूँ अभी कहा गया, अभी और भी तो खाली ये थोड़ी बनता है, इसके साथ एक और चीज बनती है। लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या है? जल्दी से बताओ बच्चे, जल्दी से बताओ, लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या है? होता है PbNO3 whole twice, ठीक है, Pb2NO3 नहीं, तभी तो बोला था बच्चे वो होमवर्क करके आना, गलती करी ना देखो। चलो अब समझते हैं कैसे। देखो लेड के ऊपर चार्ज होता है प्लस टू, प्लस टू, नाइट्रेट के अंदर NO3 पे चार्ज होता है माइनस वन, NO3 पे चार्ज होता है माइनस वन, लेड के ऊपर चार्ज होता है प्लस टू, NO3 पे चार्ज होता है माइनस वन। मुझे हमेशा चार्ज जीरो बनाना पड़ता है, मुझे हमेशा चार्ज जीरो बनाना पड़ता है। अब प्लस टू और माइनस वन लेंगे तो जीरो नहीं बनेगा ना, यानी कि मुझे इसको माइनस टू बनाना पड़ेगा। अब इसको मैं माइनस टू कैसे बनाऊंगी? जब मैं दो NO3 minus लूंगी, जब मैं दो NO3 minus लूंगी तो प्लस टू और माइनस टू बन जाएगा जीरो। तो क्योंकि मैंने एक Pb लिया और NO3 दो लिए, इसलिए लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला हो गया PbNO3 whole twice. क्या फॉर्मूला हो गया? PbNO3 whole twice. क्या हो गया बेटा जी? PbNO3 whole twice. समझ में आया सभी को? जल्दी से थम्स अप दिखाओ कमेंट सेक्शन में अगर ये समझ में आया कि इसका फॉर्मूला PbNO3 whole twice क्यों है। गलती समझ में आई क्या करी थी, है ना? गलती समझ में आई ना? यहाँ पे नाइट्रेट पे माइनस वन होता है, Pb पे प्लस टू होता है, ठीक है, Pb पे प्लस टू होता है, तभी मुझे दो नाइट्रेट आने लेने पड़े और इसीलिए, इसीलिए PbNO3 whole twice आया लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला। चलो कोई बात नहीं, दोबारा से सुन लो, अभी भी कंफ्यूजन है कुछ बच्चों को। देखो दोबारा से बताती हूँ, कोई बात नहीं बच्चे।
सीख जाओगे, धीरे धीरे सीखोगे तभी परफेक्ट होगे, वरना सारी देखो केमिस्ट्री तो केमिकल रिएक्शंस पे ही बेस्ड है ना, अगर वही गलत लिख रहे हो तो कैसे बात बनेगी, है ना। तो देखो पीबी लेड नाइट्रेट देखना है, पीबी पे होता है प्लस टू चार्ज, नाइट्रेट पे होता है NO3 पे होता है माइनस वन चार्ज। ये तो मैंने याद करने को बोला था कि NO3 पे माइनस वन चार्ज होता है, ठीक है। पीबी पे प्लस टू होता है, NO3 पे माइनस वन होता है। तो देखो एक प्लस टू माइनस वन, अब प्लस टू और माइनस वन कितना हुआ वन, चार्ज जीरो नहीं हो रहा, मुझे चार्ज को जीरो करना है, तो उसके लिए मुझे यहाँ माइनस टू चाहिए, तभी तो प्लस टू और माइनस टू जीरो होगा, है ना। तो उसके लिए मुझे दो नाइट्रेट आयन लेने पड़ेंगे। अब एक पीबी पे प्लस टू, एक नाइट्रेट पे माइनस वन, तो दूसरे नाइट्रेट पे माइनस टू, तो प्लस टू माइनस टू क्या हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। यानी कि मुझे एक पीबी लेना पड़ा और मुझे दो नाइट्रेट आयन लेने पड़े, तो क्या हो गया PbNO3 whole twice, यानी कि लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला हो गया PbNO3 whole twice. क्या हो गया बच्चे, PbNO3 whole twice, whole twice. अब तो समझ में आया ना सभी को, जल्दी से बताओ। अब मैंने लेड नाइट्रेट लिया था जिसका फॉर्मूला था PbNO3 whole twice. अब बच्चा पोटेशियम आयोडाइड, जल्दी से बताओ पोटेशियम आयोडाइड का फॉर्मूला क्या होगा, पोटेशियम आयोडाइड का फॉर्मूला क्या होगा, जल्दी से बताओ बच्चे। पोटेशियम आयोडाइड, पोटेशियम का फॉर्मूला क्या होगा, यस वेरी गुड, Ki, क्योंकि K पे प्लस वन चार्ज, आई पे माइनस वन चार्ज, फॉर्मूला हो जाएगा Ki। क्या हो जाएगा बच्चे, Ki। अब दोनों को मिक्स किया तो क्या बनेगा, potassium iodide, sorry lead iodide बनेगा। और ये लेड आयोडाइड का प्रेसिपिटेट येलो कलर का होता है, लेड आयोडाइड का प्रेसिपिटेट येलो कलर का होता है बच्चे। के पे प्लस वन होता है, आई पे माइनस वन। चार्जेस देखने हैं आप लोगों को, और कुछ भी नहीं करना बेटा, के आई टू नहीं होगा। ये छोटी छोटी गलती मत करो वरना बहुत गड़बड़ हो जाएगी पेपर में, ठीक है। इसीलिए बोल रही हूँ ध्यान से साथ साथ देखते रहो। लेड आयोडाइड का फॉर्मूला क्या होगा, जल्दी से बताओ मुझे, जल्दी से। अब लेड पे प्लस टू चार्ज होता है, हिंट दे रही हूं, आयोडीन पे माइनस वन होता है, तो लेड आयोडाइड का फॉर्मूला क्या होगा, जल्दी से बताओ। अब कोई भी गलत नहीं करेगा, जल्दी से बताओ बच्चे। यस वेरी गुड, अब बिल्कुल सही बोल रहे हो। लेड आयोडाइड का फॉर्मूला होता है PbI2। क्या होता है, PbI2। Very good, सभी बच्चों ने सही आंसर दिया है। Pb पे होता है प्लस टू, आयोडीन पे होता है माइनस वन, तो दो लेने पड़ेंगे आयोडीन, क्योंकि प्लस टू माइनस टू तभी तो जीरो होगा। तो क्या बन जाएगा? PbI2। क्या बन जाएगा? PbI2। तो जब लेड नाइट्रेट को और पोटेशियम आयोडाइड को मिक्स किया तो क्या बन गया? PbI2 बन गया। और ये येलो कलर का प्रेसिपिटेट होता है। किस पे कितना चार्ज है, तभी तो कल वो टेबल दी थी बोलने के लिए, तभी तो बोला था बेटा याद कर लेना उस टेबल में से कि किस पे कितना चार्ज है। चलो वेरी गुड, सभी बच्चों को समझ में आ गया। आगे चलते हैं और आगे प्रोसीड करते हैं। एक और रिएक्शन या फिर एक और एग्जाम्पल है प्रेसिपिटेशन रिएक्शन का, और वो ये है कि अगर मेरे पास बेरियम क्लोराइड का सॉल्यूशन है, अगर मेरे पास बेरियम क्लोराइड का सॉल्यूशन है और अगर मैं बेरियम क्लोराइड के सॉल्यूशन में सल्फ्यूरिक एसिड डाल दूं, क्या डाल दूं बच्चे? सल्फ्यूरिक एसिड डाल दूं, तो बन जाता है बेरियम सल्फेट। क्या बन जाता है? Barium sulphate. बेरियम क्लोराइड में अगर मैं सल्फ्यूरिक एसिड डाल दूं तो क्या बन जाता है? Barium sulphate. और ये जो बेरियम सल्फेट होता है ना, ये एक व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है, ये एक व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है, ठीक है, ये एक व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है। देखो इस फिगर में देख सकते हो, जब हमने इस सॉल्यूशन को इसमें डाला तो नीचे एक व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट बनने लग गया, व्हाइट कलर का एक सॉलिड सेपरेट होने लग गया, व्हाइट कलर का सॉलिड सेपरेट होने लग गया। ये व्हाइट कलर का सॉलिड किस चीज का है? बेरियम सल्फेट का है। किस चीज का है? बेरियम सल्फेट का है। कौन सी टाइप की रिएक्शन है, क्या है, धीरे धीरे सब पे आगे बढ़ेंगे। पहले फॉर्मूला लिखना तो सीख लो, उसी में ही मिस्टेक कर रहे हो, पहले उसको अच्छे से सीखो, धीरे धीरे आगे प्रोसीड करेंगे। कौन सी टाइप की रिएक्शन है, क्या है और प्रोडक्ट क्या बनेंगे, मैम पोटेशियम कहा गया, सब सीखेंगे बच्चे, सब सीखेंगे, ठीक है। जब टाइप्स ऑफ रिएक्शन पढ़ेंगे, आगे अगली क्लास से बैलेंसिंग पढ़ेंगे, सब सीखेंगे वहां पे कि एटलीस्ट बाकी ये गए कहा या फिर ये कौन सी टाइप की रिएक्शन है, ठीक है। चलो देखते हैं अब बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला बताओ मुझे जल्दी से। बेरियम क्लोराइड का फॉर्मूला क्या होता है? फिर से वही, बेरियम पे देखो बच्चे प्लस टू चार्ज, क्लोरीन पे माइनस वन चार्ज, क्लोराइड पे माइनस वन चार्ज, तो दो क्लोरीन लेने पड़ेंगे, फॉर्मूला हो जाएगा BaCl2। क्या हो जाएगा बच्चे? BaCl2। वेरी गुड, सबका सही। सल्फ्यूरिक एसिड का फॉर्मूला तो आता ही है बच्चे, क्या होता है? H2SO4। क्या होता है? H2SO4, है ना। क्या होता है बेटा जी? H2SO4। अब बेरियम क्लोराइड में सल्फ्यूरिक एसिड डालेंगे, बनेगा बेरियम सल्फेट। बेरियम सल्फेट का फॉर्मूला बताओ, HSO3 थोड़ी होता है। अगर ऐसे आंसर लिखोगे ना तो डांट खाओगे सच में। ढंग से आंसर लिखो, H2SO4 होता है, HSO3 कहां से आ गया बच्चे? बेरियम सल्फेट का फॉर्मूला क्या होता है? Ba2SO4 नहीं होता, सोच के लिखो। बेरियम पे प्लस टू चार्ज, SO4 पे माइनस टू चार्ज, दोनों एक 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 दूसरे को बैलेंस कर रहे हैं ना, प्लस टू माइनस टू, तो क्या बन जाएगा? BaSO4। क्या बन जाएगा बेटा जी? बेरियम सल्फेट का फॉर्मूला हो जाएगा BaSO4। क्या हो जाएगा बेटा जी? BaSO4। ठीक है, जल्दी से बताओ क्लियर हुआ? जल्दी से बताओ बेटा जी, क्लियर हुआ? बेरियम क्लोराइड को सल्फ्यूरिक एसिड में डाला, क्या बन गया? बेरियम सल्फेट बन गया। अब क्वेश्चन आ रहा होगा दिमाग में, मैम हाइड्रोजन कहाँ गया, मैम क्लोरीन कहाँ गया? कहीं नहीं गया, वो भी बनेगा। एक बार फिर से बताती हूँ, ध्यान से सुनो। बेरियम क्लोराइड में बेरियम पे प्लस टू चार्ज, रिपीट कर रही हूं ध्यान से सुनना, क्लोराइड पे माइनस वन चार्ज, तो plus two minus two zero होता है ना। अब एक क्लोरीन पे तो माइनस वन है, दो क्लोरीन पे माइनस टू करना पड़ेगा, तो क्या बन जाएगा? BaCl2 बन जाएगा। बेरियम क्लोराइड क्या हुआ? BaCl2। सल्फ्यूरिक एसिड तो H2SO4 होता है, सभी को पता है ना ये बात तो। अब इन दोनों को मिलाया तो बेरियम सल्फेट बना, बेरियम पे प्लस टू, SO4 पे माइनस टू, और क्या बन जाएगा? BaSO4 बन जाएगा। क्या बन जाएगा बेटा जी? BaSO4। इसी BaSO4 का व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है, व्हाइट कलर का प्रेसिपिटेट होता है। बताओ बेटा, क्लियर है आप सभी को? अब हम लोग चलते हैं क्विज के क्वेश्चन पे। तो दो बहुत ही सिंपल सिंपल और छोटे छोटे क्विज के क्वेश्चन आएंगे आपकी स्क्रीन पे, जल्दी जल्दी आंसर कर देना, क्या आंसर होगा। पहला क्वेश्चन है आपके पास ये, colour of precipitate of lead iodide is. Lead iodide का कलर क्या होता है? चलो discuss करते हैं। पहला क्वेश्चन था क्या, लेड आयोडाइड का कलर क्या होता है? अभी तो मैंने दिखाया था, येलो कलर होता है। आंसर क्या हो गया बच्चे? Option number A, yellow colour होता है ना, अभी तो मैंने बताया था। अगला क्वेश्चन था कि बेरियम सल्फेट का कलर क्या होता है? व्हाइट कलर होता है। आंसर क्या आ गया? Option number D, white colour. Simple सी बात थी, है ना, सबके दोनों ऑप्शंस करेक्ट थे ना, जल्दी से बताओ। चलो आगे चलते हैं चेंज ऑफ कलर पे। कई बार हमने देखा है कि कलर भी चेंज हो जाता है। बहुत ही सिंपल सा एग्जांपल है डेली लाइफ में देखो, एप्पल मदर काट के रखती है, हम खाते नहीं हैं और कलर थोड़ी देर बाद देखते हैं उसका ब्लैक हो जाता है, मतलब कि ब्लैक ब्लैक सरफेस होने लग जाता है या फिर ब्राउन कलर का उसके सरफेस होने लग जाता है। देखा है ना घर में, फिर मम्मी डांटती है कि बेटा एप्पल खा लो नहीं तो खराब हो जाएगा, है ना। तो वहां पे ऐसा क्यों हो रहा है? वहां पे भी एक Chemical Reaction हो रही है, तभी कटा हुआ एप्पल वहां पे ब्लैक हो जाता है, तभी कटा हुआ एप्पल ब्लैक हो जाता है। तो ये भी एक Chemical Reaction का एग्जाम्पल है डेली लाइफ में, जब हमें कलर चेंज होता हुआ दिखता है। तो कई बारी जब Chemical Reactions होती है ना, हमें कलर चेंज होता हुआ भी दिखता है, ठीक है, और वो कलर हमें विजिबल होता है। आइए जरा देखते हैं कैसे। इस रिएक्शन को ध्यान से देखो, मैंने डाला तो पर्पल कलर, लेकिन ये रिएक्शन हुई और ये पर्पल से कन्वर्ट हो गया ग्रीन में। देख सकते हो ना, मैंने डाला तो पर्पल कलर, अब कुछ सॉल्यूशन डाला मैंने पर्पल कलर का, अंदर जाके कुछ ऐसी रिएक्शन हुई कि वो ग्रीन कलर का हो गया, कि वो ग्रीन कलर का हो गया। दिख रहा है ना? तो ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि कोई ना कोई Chemical Reaction हो रही है, तभी तो हो रहा है। कुछ नया ऐसा बना है ना। आपको पता है एक रिएक्शन में क्या होता है, एक रिएक्टेंट होता है और प्रोडक्ट होता है। हो सकता है रिएक्टेंट पर्पल कलर का हो, लेकिन जब मैंने इस पर्पल कलर वाले सॉल्यूशन को इस ओरिजिनल सॉल्यूशन में डाला तो उन दोनों के बीच में रिएक्शन हुई और वो ग्रीन कलर का हो गया। सिमिलरली जब एप्पल को काट के रखा तो उस एप्पल के अंदर जो भी था उसने ऑक्सीजन जो प्रेजेंट थी एयर में उसके साथ रिएक्ट किया और कुछ ऐसा नया बनाया जिसकी वजह से वो ब्राउन ब्राउन कलर का होने लग गया। ठीक है, आपको बस इतना समझना है कि जब एक Chemical Reaction, देखो पहले ब्लू हुआ फिर फाइनल ग्रीन हो गया ना, पर्पल से ट्रांजिट, पर्पल से डायरेक्ट ग्रीन तो होगा नहीं, पहले ब्लू में जाएगा फिर ग्रीन में जाएगा, पहले ब्लू फिर उसके बाद ग्रीन, देख सकते हो ना, पहले ब्लू में कन्वर्ट हुआ फिर उसके बाद ग्रीन में कन्वर्ट हुआ, तो ट्रांजिशन हो रहा है। ट्रांजिशन मतलब एक कलर से दूसरे कलर में जा रहा है। पर्पल कलर का सॉल्यूशन जो था वो पोटेशियम परमैंगनेट ही होता है। क्या होता है? पोटेशियम परमैंगनेट। क्लास नाइन्थ में Chapter 1 में शायद एक एक्टिविटी पढ़ते हैं, एक्टिविटी नहीं, Chapter 1 में मैटर वाले चैप्टर में पढ़ते हैं ना, मैटर वाले चैप्टर में पढ़ते हैं ना क्या, कि पर्पल कलर का पोटेशियम परमैंगनेट होता है, जिसको याद था उसने बता दिया है ना, वेरी गुड। चलो, तो इस तरीके से Chemical Reaction जब भी होती है तो हमें कलर चेंज होता हुआ दिखता है और फिर हम सोचते हैं कि हाँ यहाँ पे Chemical Reaction हो रही है, यहाँ पे Chemical Reaction हो रही है। ठीक है, तो देखो अब जरा एग्जाम्पल देखते हैं और, और एग्जाम्पल्स क्या है इसके, देखो जरा ध्यान से। मेरे पास पहले पर्पल कलर का पोटेशियम परमैंगनेट का सॉल्यूशन था, मेरे पास पर्पल कलर का पोटेशियम परमैंगनेट का सॉल्यूशन था, मैंने उसमें नींबू डाला, नींबू मतलब मैंने उसमें लेमन डाला। अब लेमन के अंदर ना एक एसिड होता है, एक एसिड होता है, जैसे आपने खाया होगा नींबू खट्टा खट्टा होता है ना, तो वो खट्टा क्यों होता है, उसका सोर टेस्ट क्यों होता है? क्योंकि उसके अंदर एक एसिड होता है जिसका नाम होता है सिट्रिक एसिड, जिसका नाम होता है सिट्रिक एसिड। जैसे ही मैंने उसमें नींबू डाला तो उसका पर्पल कलर सारा उड़ गया, मतलब वो फेड होने लगा और वो पर्पल सॉल्यूशन से कलरलेस में बदल गया, वो पर्पल सॉल्यूशन से कलरलेस में बदल गया। क्यों? क्योंकि उन दोनों के बीच में कोई Chemical Reaction हुई। पर पोटेशियम परमैंगनेट ने इस सिट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट किया, पोटेशियम परमैंगनेट ने इस सिट्रिक एसिड के साथ रिएक्ट किया, इन दोनों के बीच में कुछ बॉन्ड बने, कुछ बॉन्ड टूटे, कुछ रिएक्शन हुई, जिसकी वजह से उसका पर्पल कलर फेड हो गया, जिसकी वजह से उसका पर्पल कलर फेड हो गया। तो इन दोनों के बीच में कुछ ना कुछ रिएक्शन होती है। अब वो रिएक्शन क्या होती है नहीं जानना, बस इतना सुनो कि जब रिएक्शन हो रही है ना तो हमें कलर, कलर चेंज हो रहा है तो हम समझ जाएँगे कि हाँ कोई Chemical Reaction हो रही है, तभी तो कलर चेंज हो रहा है ना। जब लोहे पे जंग लगता है तो एक ब्राउन कलर की लेयर बनती है ना, ब्राउन कलर की लेयर क्यों बनी है ना, ब्राउन कलर की लेयर क्यों बनी, ब्राउनी क्यों बनी है ना, क्योंकि कोई Chemical Reaction हो रही थी इसलिए ब्राउन कलर की लेयर बनी। जिसको समझ नहीं आया कमेंट सेक्शन में लिख के बता दो क्या समझ में नहीं आया, क्या क्लियर नहीं हुआ, डाउट क्या है, डाउट लिख दो जल्दी से, क्या क्लियर नहीं हुआ वो बताओ। समझ में नहीं आया जो मैं बोल रही हूँ वो तो शायद क्लियर हो गया होगा, डाउट ये आ रहा होगा कि मैम ये हो कैसे रहा है, है ना, जो हो कैसे रहा है, ठीक है, वैसे क्या समझ में नहीं आया ये बताओ, ठीक है। जितने भी हमारे, अ, लेमन्स होते हैं, ऑरेंजेस होते हैं, उनमें प्रेजेंट होता है क्या, सिट्रिक एसिड। क्या प्रेजेंट होता है, सिट्रिक एसिड प्रेजेंट होता है। तो उसने नींबू के साथ रिएक्ट किया और कुछ ऐसा बनाया जो कि कलरलेस, जिसकी वजह से सॉल्यूशन पर्पल से बिल-, पर्पल से बिल्कुल कलरलेस होने लग गया, पर्पल से बिल्कुल कलरलेस होने लग गया, ठीक है। अब क्वेश्चन कैसे आ सकता है, क्वेश्चन कुछ भी नहीं आएगा, बस वो इतना बोलेगा कि एक एग्जाम्पल दो जिससे तुम ये बता सको कि आपके पास Chemical Reaction में कलर भी चेंज होता है, Chemical Reaction में कलर भी चेंज होता है, ठीक है। तो बता देना, जब पोटेशियम परमैंगनेट में पर्पल कलर वाले सॉल्यूशन का नाम है पोटेशियम परमैंगनेट, पर्पल कलर वाले सॉल्यूशन का नाम है बच्चे लिख लो पोटेशियम परमैंगनेट।
क्या होता है? Potassium permanganate, P E R M A N G A N A T E, potassium permanganate. इस पोटेशियम परमैंगनेट के अंदर जब मैंने सिट्रिक एसिड डाला तो उसका पर्पल कलर फेड हो गया, उसका पर्पल कलर फेड हो गया। अब एप्पल वाला क्या समझ में नहीं आया? एप्पल को खुली हवा में छोड़ दिया, हवा में क्या होती है? ऑक्सीजन होती है। एप्पल के अंदर जैसे हमने सेब को काटा, एप्पल के अंदर जब हमने सेब को काटा तो सेब को काटने पर वो ब्लैक कलर का हो गया। आपको नहीं पता करना कौन से कलर का होगा, बस मैं जो एग्जाम्पल बता रही हूँ उस एग्जाम्पल्स को याद रखो, ठीक है। जो मैं एग्जाम्पल बता रही हूँ, अगर मैंने बताया है ना तो बस इतना याद रखो कि पोटेशियम परमैंगनेट के अंदर सिट्रिक एसिड डालने पर वो कलरलेस हो जाता है। बस इतना याद रखो कि पोटेशियम परमैंगनेट के अंदर सिट्रिक एसिड डालने पर वो कलरलेस हो जाता है। या फिर मैं बता रही हूँ लेड आयोडाइड येलो कलर का होता है, बेरियम सल्फेट व्हाइट कलर का होता है, ठीक है, बेरियम सल्फेट व्हाइट कलर का होता है। आपको बस इतना याद रखना है, हर जाके हर तरीके के याद नहीं रखने, जितना मैं बताऊंगी उतना कॉपी में नोट करना है और बस उसी को याद रखना है, उसके अलावा कुछ याद नहीं रखना। क्लियर है? तो सब कुछ याद नहीं करना, बहुत डर लग रहा है देख के, मुझे लग रहा है ऐसा कि मैम याद क्या करना है ये बता दो क्या करना है, लेकिन कोई बात नहीं, जो चीजें मैं बता रही हूँ ना वो आप लोगों को याद रखनी है बस, ठीक है। पोटेशियम परमैंगनेट में सिट्रिक एसिड डालेंगे तो वो कलरलेस हो जाएगा, सिंपल सी बात है, बस इतना याद रखो। ये मैंने एक डेली लाइफ का एग्जाम्पल लिया कि सेब को खुला रखते हो तो वो ऑक्सीजन के साथ रिएक्ट करता है, जिसकी वजह से ऑक्सीजन इनके अंदर चली जाती है और अंदर जाके कुछ Chemical Reaction होती है जिसकी वजह से वो काला पड़ जाता है। बस मैंने इतना बोला, आपको ज्यादा डिटेल में नहीं जानना। अगर रिसर्च करनी है तो रिसर्च करो, गूगल पे सर्च करो क्या होता है ऐसा एप्पल के अंदर जो काला हो गया, क्या बन गया, बहुत बड़ी बड़ी चीजें है वो, आप लोगों के लेवल की नहीं है वो, ठीक है, आप लोगों के लेवल की नहीं है, ठीक है। चलो और एग्जाम्पल देखते हैं, जैसे कि ये भी बहुत कॉमन से एग्जाम्पल लिया मैंने, बस दिखाते हुए कि कलर चेंज होगा, ठीक है, बस दिखाते हुए कि कलर चेंज होगा जब रिएक्शन होगी। इतना सब आपको डिटेल में नहीं पढ़ना, आपको बस इतना पढ़ना है कि हाँ कलर चेंज होगा, ठीक है। फेड मतलब पहले, पहले पर्पल कलर था ना, वो व्हाइट हो गया तो फेड हो गया, ठीक है। फेड का मतलब पहले पर्पल कलर था तो व्हाइट हो गया, मतलब कलर फेड हो गया, ठीक है। तो हाँ कलर चेंज जहां भी हो रहा है, पहले वाली जो रिएक्शन थी ना वो प्रेसिपिटेशन थी, वहां पे कलर चेंज नहीं हुआ। हाँ क्वेश्चन अच्छा है, वो पूछ रहा है एक बच्चा, बेटे पूछ रहे हैं कि मैम क्या इसमें भी कलर चेंज हुआ है क्या? आप बोलोगे कि पहले ये कलरलेस था अब ये येलो हो गया। इसमें तो बेटा एक नया सब्सटेंस ही बना है ना जो कि येलो कलर का है, ठीक है, इसमें एक नया सब्सटेंस ही बना है तो जो कि येलो कलर का है, ठीक है। पेपर में आपके पास सीधे साधे क्वेश्चन आते हैं क्या कि आप कौन कौन सी करेक्टरिस्टिक्स है जो कि Chemical Reaction को बताती है।
सबसे पहली मैंने बताई क्या कि कलर चेंज होता है, दूसरी मैंने बताई, दूसरी मैंने बताई क्या कि गैस इवॉल्व होती है, तीसरी मैंने बताई प्रेसिपिटेट बनती है। प्रेसिपिटेट कौन सी बनी है, तो एक लेड आयोडाइड वाला एग्जांपल दे देना। कलर चेंज का पूछे तो पोटेशियम परमैंगनेट और सिट्रिक एसिड का एग्जांपल दे देना। इवोल्यूशन ऑफ गैस का पूछे तो जिंक और सल्फ्यूरिक एसिड का एग्जांपल दे देना। चलो तुम्हारा एक टेस्ट लेती हूँ, बताओ जिंक के अंदर सल्फ्यूरिक एसिड डाले, सल्फ्यूरिक एसिड डाले तो कौन सी गैस इवॉल्व होती है? जल्दी से बताओ और आंसर सही होना चाहिए। जिंक के अंदर सल्फ्यूरिक एसिड डाले, डाइल्यूट सल्फ्यूरिक एसिड या फिर HCl डाले तो कौन सी गैस इवॉल्व होती है? जल्दी से बताओ बेटा जी, क्या आंसर होगा इसका? जिंक के अंदर सल्फ्यूरिक एसिड डाल रहे थे तो कौन सी गैस इवॉल्व हो रही थी? जल्दी से बताओ बच्चे, कौन सी गैस इवॉल्व हो रही थी? जल्दी से बताओ आंसर क्या होगा इसका, कौन सी gas? Yes, very good, hydrogen gas evolve हो रही थी, वेरी गुड। इसी तरीके से मैं बीच बीच में क्वेश्चन पूछती रहूँगी, रोज क्लास में रिवाइज करके आया करो। वेरी गुड, जिंक सल्फेट बन रहा था, हाइड्रोजन गैस रिलीज हो रही थी। चलो इसी तरीके से एक और एग्जाम्पल है, क्या कि आपके पास एक सॉल्यूशन है ऑरेंज कलर का। कौन से कलर का है ये सॉल्यूशन? ऑरेंज कलर का सॉल्यूशन है। इस सॉल्यूशन का नाम है पोटेशियम डाइक्रोमेट। क्या नाम है? Potassium dichromate. देखो ज्यादा नहीं सोचना कि मैम कलर कैसे या किस किस के याद करने हैं, हमें कैसे पता लगेगा किसका होगा। जो एग्जाम्पल्स बता रही हूं उन्हीं एग्जाम्पल्स को कॉपी में नोट कर लो और उसी को आगे के लिए याद रखो, बस। उसके अलावा कुछ नहीं सोचना। बहुत सारी चीजें हैं, बहुत सारे कलर होते हैं पूरी केमिस्ट्री में, लेकिन जितने एग्जाम्पल करा रही हूँ उससे उसके बाहर से एग्जाम्पल नहीं आएगा आपके पेपर में, ये बात की गारंटी है, ठीक है। चलो तो हमारे पास एक ऑरेंज कलर का सॉल्यूशन था जो कि पोटेशियम डाइक्रोमेट था। मैंने क्या किया, इसके अंदर से ना सल्फर डाइऑक्साइड गैस इसमें पास कराई। कौन सी गैस पास कराई? Sulphur dioxide. कौन सी गैस पास कराई? Sulphur dioxide. Sulphur dioxide का फॉर्मूला पता है क्या किसी को? बताओ जल्दी से। सल्फर डाइऑक्साइड का फॉर्मूला बताओ कमेंट सेक्शन में, क्या होता है, जल्दी से बताओ। सल्फर डाइऑक्साइड का फॉर्मूला क्या होता है, किसी को पता है क्या? सल्फर डाइऑक्साइड, जल्दी बताओ, जल्दी बताओ। फॉर्मूलाज लिखने, फॉर्मूलाज पता होने चाहिए, तभी तो आगे रिएक्शंस बैलेंस करोगे ना। यस, वेरी गुड, SO2 होता है। क्या होता है? SO2। तो जब इसमें से SO2 पास कराएँगे ना तो ये ऑरेंज कलर का सॉल्यूशन ग्रीन कलर का हो जाएगा, हरे कलर का हो जाएगा। वैसे नहीं होगा, कब होगा? जब इसमें से हम लोग SO2 सल्फर डाइऑक्साइड पास कराएंगे तो, ठीक है। तो इसीलिए कलर चेंज हो गया, मतलब Chemical Reaction हो रही है। इतना घबराना नहीं है, बहुत डर रहे हो आप लोग कि मैम रिएक्शन कैसे याद करेंगे, फॉर्मूलाज लिखने पड़ेंगे, क्या बनेगा सॉल्यूशन, उसका नाम क्या होगा। अरे धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे ना, अभी से सब बता दूंगी तो वैसे और घबरा जाओगे। अगली क्लास में केमिकल इक्वेशन सीखेंगे, फिर केमिकल रिएक्शंस आएगी, उसकी बैलेंसिंग सीखेंगे। जब धीरे धीरे प्रैक्टिस करोगे ना सब सीख जाओगे, कोई दिक्कत नहीं आने वाली तुम लोगों को, ठीक है। तो जब येलो कलर का सॉल्यूशन जो कि क्योंकि जो कि potassium di sorry orange colour का सॉल्यूशन जो कि पोटेशियम डाइक्रोमेट है, उसमें अगर मैं सल्फर डाइऑक्साइड पास कराऊं, यहाँ पे मैं बहुत सारी सल्फर डाइऑक्साइड गैस को पास करा दूं, तो ये हरे कलर का, ग्रीन कलर का हो जाएगा। अब कलर चेंज हो रहा है, मतलब कि क्या आपके पास क्या हो रही है, रिएक्शन हो रही है, ठीक है, रिएक्शन हो रही है, ठीक है। क्या रिपीट कर दूं जल्दी से बताओ, यही तो बोल रही हूं। पोटेशियम डाइक्रोमेट ऑरेंज कलर का होता है, ठीक है, उसमें मैंने SO2 पास कराई, कुछ ऐसी इनके बीच में रिएक्शन हुई कि वो ग्रीन कलर का हो गया, कि वो ग्रीन कलर का हो गया। यहाँ पे मैं आपको बता रही हूँ कलर चेंज होता है, है ना, कलर चेंज होता है, हाँ जी होता है कलर चेंज। कुछ बच्चों को नहीं आया, सुन लो। हाँ, पोटेशियम डाइक्रोमेट का फॉर्मूला होता है K two C R two O seven. Potassium dichromate का फॉर्मूला होता है K two C R two O seven. अब ये कैसे आया, क्यों आया, कुछ नहीं पता, याद रख लो, बस याद रखने का है, याद करना पड़ेगा। जब इस पोटेशियम डाइक्रोमेट के अंदर तुमने सल्फर डाइऑक्साइड गैस पास कराई ना, SO2 पास कराई, तो एक सॉल्यूशन हो गया जो कि ग्रीन कलर का है, एक सॉल्यूशन बन गया जो कि ग्रीन कलर का है। अब कलर चेंज हो रहा है, मतलब इन दोनों के बीच में रिएक्शन हो रही है। मैं सिर्फ इतना बात करना चाहती हूँ यहाँ पे। अब प्रोडक्ट क्या बनेगा, क्या बनेगा, फिर सब सिखा दूं तुम्हें, बड़े होके क्या सीखोगे, इलेवन ट्वेल्थ में जाओगे तब सीखते हैं ये सारी बातें। अभी के लिए तुम्हें बस इतना जानना है कि हाँ रिएक्शन हो रही है। इतने बड़े बड़े प्रोडक्ट सब इलेवन ट्वेल्थ में अगर साइंस लोगे तो सीखोगे, ठीक है। हाँ ग्रीन कलर के सॉल्यूशन का अलग नाम होता है, ठीक है। जो चीज प्रोडक्ट होती है, प्रोडक्ट तो रिएक्टेंट से अलग ही होती है ना। पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला, पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला होता है KMnO4। क्या होता है? KMnO4। अब क्यों होता है, कैसे बनता है, याद करना पड़ेगा, मैंने नहीं बनाया, ठीक है। पोटेशियम परमैंगनेट का फॉर्मूला होता है KMnO4, potassium dichromate का फॉर्मूला होता है K2Cr2। याद करो जल्दी से मेरे साथ साथ, क्या होता है? K2Cr2O7, potassium dichromate. Potassium permanganate होता है KMnO4। क्या होता है? KMnO4। Clear है? चलो बहुत बढ़िया। अब बस इतना ही आप लोगों को याद रखना है। तो आपके पास इसमें था क्या कि कलर जब चेंज होता है, जो कलर चेंज होता है उससे कैसे पता लगेगा Chemical Reaction हो रही है। तो हमने बहुत सारे एग्जाम्पल देख लिए। पहला पोटेशियम परमैंगनेट में सिट्रिक एसिड, दूसरा पोटेशियम डाइक्रोमेट में सल्फर डाइऑक्साइड पास करेंगे तो वो ग्रीन कलर का हो जाएगा। पोटेशियम डाइक्रोमेट में सल्फर डाइऑक्साइड पास करेंगे तो वो ग्रीन कलर का हो जाएगा। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। क्या कंफ्यूजन है, चलो तुम पहले अपने डाउट्स ही बता दो, तुम्हारे डाउट्स क्लियर करते हैं पहले, देन आगे चलेंगे। ठीक है, ये देखो बच्चे, आपको दो बुक्स रेफर करनी है मेरे अकॉर्डिंग, एक एनसीईआरटी रेफर करनी है और एक लखमीर सिंह और मंजीत कौर की जो बुक आती है क्लास 10th की, वो रेफर करनी है। ठीक है, एनसीईआरटी से स्ट्रिक्ट रहोगे तो 100% तो नहीं आ पाएँगे। अगर आपको बोर्ड्स में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो एक्स्ट्रा बुक पढ़नी पड़ेगी ना, एक्स्ट्रा बुक पढ़नी पड़ेगी। अब वो एक्स्ट्रा बुक कौन सी है? लखमीर सिंह और मंजीत कौर, क्लास 10th केमिस्ट्री। ठीक है, इतना ध्यान रखो बस, जितने एग्जाम्पल्स करा रही हूँ उतने एग्जाम्पल करो। ठीक है, जितने एग्जाम्पल करा रही हूँ, हाँ दिनेश की बुक भी अच्छी है, बट थोड़ा ध्यान से पढ़ना है उस बुक को, क्योंकि उस बुक में ना कई बार छोटी-छोटी मिस्टेक्स होती है जो कि आप भी कर सकते हो, तो इसलिए बेटर है लखमीर सिंह और मंजीत कौर आप लोगों को पढ़नी है। ठीक है, एनसीईआरटी भी पढ़नी है, जो मैं नोट्स लिखवा रही हूँ वो नोट्स भी पढ़ने हैं। ठीक है, जो मैं नोट्स लिखवा रही हूँ वो नोट्स भी पढ़ने हैं। ठीक है, चलो आप लोगों को फॉर्मूलाज वगैरह जो ये भी कलर वगैरह है, देखो एक काम करो, जब पढ़ाई कर रहे हो ना, कलर ताकि याद रहे, एक छोटी सी, एक छोटी सी डायरी बनाओ, उस डायरी के अंदर नाम लिखो, उसके आगे उसका कलर लिखो, उस कंपाउंड का नाम लिखो, उसके आगे उसका कलर लिखो। आपको इतना ही करना है, उसके अंदर नाम लिखना है और उसका कलर लिखना है। ठीक है, और उसके साथ साथ प्रोडक्ट, प्रोडक्ट भी, जैसे आपको देखना है कि प्रेसिपिटेट बेरियम सल्फेट कौन से कलर का है, व्हाइट कलर का, याद नहीं हो रहा तो छोटी सी डायरी बनाओ, उसमें लिख दो, उसी को रिवाइज करते रहो, अपने आप याद हो जाएँगे। ठीक है, अपने आप याद हो जाएँगे। बहुत सारी बुक ऐसे तो एस चांद प्रदीप, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा वो बत-, बताना चाहूँगी कि लखमीर सिंह, मंजीत कौर और एनसीईआरटी, बस यही दोनों बुक्स फॉलो करके चलो और, अ, यही दोनों बुक्स आप लोगों को फॉलो करनी है। ठीक है, उसके अलावा कुछ भी नहीं करना, और एनसीईआरटी बस इतना बहुत है, उसके अलावा कहीं नहीं जाना। ठीक है, चलो बहुत बढ़िया। अब discuss करते हैं आगे अगले पार्ट पे। अगला पार्ट है चेंज इन टेम्परेचर। अब जरा इस फिगर को ध्यान से देखो, ये वाली फिगर आपको ध्यान से दिख रही होगी। इस पर्सन ने क्या किया, ये आपके पास अभी स्टार्टिंग से आएगी देखना, यहाँ पे आपके पास एक कुछ सॉल्यूशन था, उसमें उसने ना ये कुछ डाला, और जैसे ही उसने ये डाला ना, इसमें से धुआँ निकलने लग गया।
इसमें से धुआं निकलने लग गया। अब इसमें से ये धुआं क्यों निकलने लगा, है ना, इसमें से, इसमें से धुआं क्यों निकलने लगा? कुछ सोचो, कुछ हुआ होगा ना अंदर जो इसमें से धुआं निकलने लगा, ठीक है। इसके अंदर से धुआं क्यों निकलने लग गया, जल्दी से बताओ, जल्दी से बताओ, है ना। जब हीट इवॉल्व होती है, मतलब कि हीट इवॉल्व हो रही है तो कुछ ना कुछ चेंज हो रहा होगा, कोई रिएक्शन हो रही होगी ना ऐसी जिसकी वजह से हीट इवॉल्व हो रही है, है ना। तो बेसिकली कई बारी क्या होता है, जब रिएक्शन होती है ना तो बहुत धुआं निकलने लग जाता है, बहुत हीट निकलने लग जाती है, है ना। तो टेम्परेचर क्या होता है, चेंज होता है। जरूरी नहीं है हर बारी हीट निकले, कई बारी कंटेनर ठंडा भी हो जाता है कि बहुत ठंडा ठंडा हो जाता है बाहर से वो, ठीक है, गर्म भी होता है लेकिन साथ साथ ठंडा भी होता है। आइए जरा एक छोटा सा एग्जाम्पल देखते हैं और एक छोटी सी कहानी देखते हैं। कहानी क्या है, दो लड़कियां थी, ध्यान से सुनना, मजा आएगा सुनने में। दो लड़कियां थी, एक का नाम था सैम और दूसरे का नाम था जूली, ठीक है। उनकी टीचर थी एक, ठीक है। टीचर ने उनको क्या किया, दो एक कंटेनर दिए, दोनों में पानी भर के दे दिया, ठीक है। अब उनकी टीचर बहुत चालाक थी, वो ना उनको समझाना चाहती थी कि टेम्परेचर चेंज कैसा होता है। तो उसने क्या किया, उन्होंने क्या किया, सैम को, उन्होंने क्या किया, सैम को एक सॉल्ट दिया और उस सॉल्ट को बोल दिया कि बेटा ये ना सॉल्ट ए है, और जूली को एक सॉल्ट दिया और उनको बोला कि ये ना सॉल्ट बी है, ठीक है। उसको बोला कि ये सॉल्ट ए है और जूली को बोला बेटा सॉल्ट ई है, तुम जाओ और इसको पानी में घोल दो। उन्होंने बोला कि तुम जाओ और इसको पानी में घोल दो। सैम गई, उन्होंने पानी में घोल दिया उस सॉल्ट को। इधर से जूली भी गई, जूली ने भी सॉल्ट को पानी में घोल दिया। अब जब सैम ने उसको पानी में घोला सॉल्ट को, तो उसने क्या देखा कि जो ये कंटेनर था ना वो बहुत ठंडा हो गया, ठीक है, वो बहुत ठंडा हो गया। अब दोनों बात कर रहे थे आपस में, और जूली ने जब उसको पानी में घोला तो वो बहुत गर्म हो गया, है ना। तो दोनों बात कर रहे थे, सैम ने बोला कि यार मेरा फ्लास्क तो बहुत कोल्ड है, बहुत ही ठंडा ठंडा है। और जूली ने बोला कि यार ये तो हॉट है, मतलब मैम ने तो हमें कुछ सोच के दिया है। तो दोनों भागते भागते गई मैम के पास और बोलती है कि मैम एक तो गर्म है और एक हॉट है, ऐसा क्यों? और आपने हमें सॉल्ट ही तो दिया था, हमने तो पानी में मिलाया है बस, तो ऐसा क्यों हुआ कि एक बहुत ठंडा है और एक बहुत गर्म है? तो मैम ने उनको समझाया, मैम ने उनको बोला कि बेटा दो तरीके की रिएक्शन होती है। देखो एक में क्या हो रहा है, एक रिएक्शन में हीट निकल रही है, हीट निकल रही है तभी तो वो गर्म हो रहा है, और एक कंटेनर में हीट ना एब्जॉर्ब हो रही है, हीट क्या हो रही है, एब्जॉर्ब हो रही है, जिसकी वजह से वो कंटेनर ना ठंडा हो गया। तो उसी बेसिस पे मैम ने बोल दिया क्या कि बेटा दो तरीके की रिएक्शन होती है, एक रिएक्शन वो जिसमें हीट निकले और दूसरी रिएक्शन वो जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो। एब्जॉर्प्शन का मतलब, एब्जॉर्ब होने का मतलब तो पता है ना आपको, एब्जॉर्ब होने का मतलब तो पता ही होगा, ठीक है। तो उन्होंने बोला कि, मैम ने बोला कि बेटा दो तरीके की रिएक्शन होती है, एक जिसमें हीट निकलती है, हीट रिलीज होती है, और एक जिसमें हीट एब्जॉर्ब होती है, ठीक है। मैम ने बोला कि एक रिएक्शन तो, एक सॉल्ट तो मैंने ऐसा दिया था जिसमें हीट रिलीज हो रही थी, और एक सॉल्ट मैंने ऐसा दिया था जिसमें हीट एब्जॉर्ब हो रही थी। तो मैम ने बोला कोई बात नहीं, अब तुम्हें समझ में तो आया ना कि अंदर कुछ Chemical Reaction हो रही है जिसकी वजह से एक में तो हीट रिलीज हो रही है और एक में हीट एब्जॉर्ब हो रही है। मैम ने बोला कि समझ में तो आया। उन्होंने बोला, सैम ने बोला हाँ मैम बहुत अच्छे से समझ में आ गया, और जूली ने भी बोला कि हाँ मैम बहुत अच्छे से समझ में आ गया। जैसे यहाँ पे धुआं निकलते हुए दिख रहा है तो धुआं निकलेगा तो गर्म तो होगा ना कंटेनर, गर्म तो होगा ना, ऐसे ही उसका कंटेनर गर्म गर्म हो गया। वो डर गई कि मैम ये इतना गर्म क्यों हो गया, हाथ तो नहीं जल जाएगा मेरा। मैम ने बोला बेटा घबराने की बात नहीं है, कोई बात नहीं, गर्म हुआ है और एक ठंडा हुआ, इसका कुछ मतलब है। इसका मतलब यही है कि एक रिएक्शन में तो हीट निकली और दूसरी में हीट एब्जॉर्ब हुई, ठीक है, मतलब कि टेम्परेचर चेंज हुआ, एक में टेम्परेचर गिरा वो कम चला गया, और एक में टेम्परेचर बढ़ गया वो ज्यादा चला गया। अब हीट रिलीज हुई मतलब कि उस कंटेनर का टेम्परेचर बढ़ गया, और जब हीट एब्जॉर्ब हुई मतलब कि उस कंटेनर का टेम्परेचर डिक्रीज हो गया। टेम्परेचर डिक्रीज सर्दियों में कम हो जाता है ना, ठंडी तभी तो लगती है, सर तब, तभी तो लगती है क्योंकि टेम्परेचर कम हो जाता है। सिमिलरली गर्मियों में टेम्परेचर बढ़ जाता है, इसलिए हमें गर्मी लगती है, है ना। तो मैम ने बोला कि बेटा इसलिए ना हम रिएक्शन को दो तरीके से, दो, दो तरीके से क्लासीफाई करते हैं। क्लासीफाई करते हैं मतलब उनको बांटते हैं। एक होती है एक्सोथर्मिक रिएक्शन और एक होती है एंडोथर्मिक रिएक्शन। एक होती है एक्सोथर्मिक और एक होती है एंडोथर्मिक। एक्सोथर्मिक उन रिएक्शंस को बोला जाता है जिन रिएक्शंस में हीट रिलीज होती है, जिन रिएक्शन में हीट रिलीज होती है। और एंडोथर्मिक उन रिएक्शंस को बोला जाता है जिन रिएक्शंस में हीट एब्जॉर्ब होती है। एंडोथर्मिक उन रिएक्शंस को बोला जाता है जिन रिएक्शन में हीट एब्जॉर्ब होती है। तो उन्होंने बोला बेटा सैम, तुम्हारे फ्लास्क में, फ्लास्क नंबर वन में जहां पे तुम्हें ठंडा ठंडा फील हुआ था वहां पे एंडोथर्मिक रिएक्शन हो रही है। तो सैम समझ गई कि एंडोथर्मिक रिएक्शन क्या होती है। जब कार वाला कंटेनर ठंडा हो जाए तो वो एंडोथर्मिक, और जूली भी समझ गई कि जो बाहर वाला कंटेनर गर्म हो जाए तो वो एक्सोथर्मिक।
तो उसने बोला इसी तरीके से जब Chemical Reaction होती है ना तो टेम्परेचर चेंज होता है। अब सैम और जूली बहुत एक्साइटेड थी, वो गई मैम के साथ, मैम के पास उन्होंने बोला कि मैम ये तो बता दो इनमें था क्या, ये सॉल्ट ए क्या था और ये सॉल्ट बी क्या था जो ऐसा अलग-अलग हुआ। उन्होंने बोला कि मैम बता दो क्या था, प्लीज एक बार बता तो दो, मुझे ये तो समझ में आ गया, I hope आपको भी समझ में आ गया होगा कि जब कंटेनर ठंडा हो, टेम्परेचर डिक्रीज हो, मतलब कि हीट एब्जॉर्ब हुई हो, तो वो एंडोथर्मिक। जो सैम को समझ में आया, जूली को भी समझ में आया। जब हीट रिलीज हो और टेम्परेचर बढ़े तो वो एक्सोथर्मिक। अब ये बताओ पहले कितने बच्चों को समझ में आया, तब आगे चलते हैं और बात करते हैं, कहानी आगे बढ़ाते हैं सैम और जूली की। एक मैम के पास गई, मैम ने उनको दोनों को अलग-अलग सॉल्ट दिया। चलो अलग-अलग सॉल्ट छोड़ो, अलग-अलग सॉल्ट भी छोड़ो, उसमें भी कंफ्यूज हो रहे हो। सोचो मैम ने ना एक को दिया अमोनियम नाइट्रेट, क्या दिया? अमोनियम नाइट्रेट, और दूसरे को मैम ने दिया क्या? कैल्शियम क्लोराइड। दूसरे को मैम ने दिया क्या? कैल्शियम क्लोराइड, ठीक है। मैम ने एक को चुपके से एक को potassium nitrate, sorry ammonium nitrate पकड़ा दिया और दूसरे को कैल्शियम नाइट्रेट पकड़ा दिया। जब इसने अमोनियम नाइट्रेट को पानी में डाला तो कंटेनर ठंडा हो गया, जब इसने कैल्शियम क्लोराइड को पानी में डाला तो कंटेनर गर्म हो गया, है ना। तो उन्होंने सोचा कि यार कुछ तो ऐसा हुआ है अंदर कि इसको डाल रहे हैं तो वो क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, ठंडा हो रहा है, इसको डाल रहे हैं तो वो क्या हो रहा है, गर्म हो रहा है, है ना। तो मैंने बस यही बोला, मैम ने उनको समझाया कि बेटा रिएक्शन ना दो तरीके की होती है, ऐसी रिएक्शंस भी होती है जिनमें उनको हीट चाहिए होती है, और ऐसी रिएक्शन भी होती है जिसमें हीट इवॉल्व होती है, मतलब कि हीट रिलीज होती है। तो इसलिए उन्होंने बस सिंपल सी बात बोल दी। मैम ने बोला बेटा देखो दो तरीके की रिएक्शन होती है, एक होती है एंडोथर्मिक और दूसरी होती है एक्सो एंड दूसरी क्या होती है एक्सोथर्मिक। एक होती है एंडोथर्मिक और दूसरी होती है एक्सोथर्मिक। एक्सोथर्मिक वो जिसमें हीट बाहर निकले और कंटेनर बहुत गर्म हो जाए और उबलता हुआ हो जाए, और एंडोथर्मिक वो जिसमें कंटेनर ठंडा हो जाए। बस इतना सा समझ लो, इसने अपने अंदर हीट ली है तो इसलिए एक्सोथर्मिक। जिस चीज के लिए हमें हीट की जरूरत पड़े वो एंडोथर्मिक, जिसमें हीट रिलीज हो वो एक्सोथर्मिक। बस इतना सा याद रखो और दिमाग में बस यही बात आप लोगों को समझनी है। हाँ दोनों सॉल्ट है, ठीक है, अभी के लिए बस इतना ही ध्यान रखते हैं। चलो अब पूछो अपने डाउट्स जल्दी से कमेंट सेक्शन में, जो भी आपको डाउट्स है वो पूछ सकते हैं। जल्दी से बताओ बच्चे क्या डाउट्स है आप लोगों को, then आगे दिसी, आगे देखते हैं। जल्दी से बताओ क्या डाउट्स है आप लोगों को।
चलो पूछो डाउट जल्दी से। Ma'am how can we identify the reaction is done through precipitation? आपको आइडेंटिफाई कुछ नहीं करना, आपको मैं एग्जांपल बता रही हूं कि बेरियम क्लोराइड सल्फ्यूरिक एसिड मिलेगा तो बेरियम सल्फेट का व्हाइट प्रेसिपिटेट बनता है, ठीक है। उसके अलावा लेड नाइट्रेट पोटेशियम आयोडाइड मिलेगा तो लेड आयोडाइड का प्रेसिपिटेट बनता है। और कोई डाउट? नोट्स मिल जाएंगे आपको बहुत ही जल्दी, एक दो दिन में ऐप पे ही आपको अवेलेबल नोट्स मिलेंगे। लेड नाइट्रेट का फॉर्मूला होता है बच्चे PbNO3 whole twice, starting में सिखाया था ना लिखना, क्या होता है PbNO3 whole twice. क्या होता है बेटा जी? PbNO3 whole twice. और एग्जाम और क्वेश्चंस पूछो, एग्जाम्पल ऑफ एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक, कोई बात नहीं, वेट करो अगली क्लास में पढ़ेंगे। अभी डाउट्स पूछो सिर्फ, अगली क्लास में टॉपिक को फिर से हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। एंड अगली क्लास में फिर से हम इस टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे। स्क्रीनशॉट लेना है ले लो, मैं साइड हो जाती हूँ, ठीक है। हाँ एग्जाम पैटर्न चेंज हुआ है, एमसीक्यू आपके ज्यादा आएंगे, तो मैं क्लास में बहुत सारे आपको एमसीक्यू कराऊंगी, आपको टेंशन लेने वाली जरूरत नहीं है, ठीक है। जल्दी से बताओ और एग्जाम्पल्स और क्वेश्चंस पूछो जल्दी से। हाँ दोनों सॉल्ट ही थे, वेरी गुड, दोनों सॉल्ट थे। पोटेशियम डाइक्रोमेट का बच्चे मैं फॉर्मूला बता चुकी हूँ, K2Cr2O7। क्या है बेटा जी? K2Cr2O7, potassium dichromate का formula. Ma'am metals non metals किस फॉर्म में रिएक्ट करता है, इसमें कंफ्यूज हो जाते हैं। वो मेटल नॉन मेटल चैप्टर पढ़ेंगे तब देखेंगे ना, अभी क्यों कंफ्यूज हो रहे हो, अभी क्यों डर रहे हो, ठीक है। कार्बन एंड इट्स कंपाउंड्स वाला चैप्टर आपका हट गया है। हाँ अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला, गुड क्वेश्चन, ये क्वेश्चन तो मैं पूछने वाली थी। अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला तुम ही बताओ जल्दी से मुझे आंसर। अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला क्या होता है, जल्दी से बताओ कमेंट सेक्शन में, जल्दी से बताओ। सिलेबस आपका ऑलमोस्ट फिफ्टींथ ऑफ जनवरी तक कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। अमोनियम क्लोराइड का जल्दी से बताओ। हाँ बिना सॉल्ट के रिएक्शन कैसी होगी, ठीक है। अमोनियम नाइट्रेट का फॉर्मूला जल्दी से बताओ। NH4, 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 2 Mg plus O2 is equal to 2 MgO क्यों होता है, बैलेंसिंग में सीखेंगे, देखो, ठीक है। आई होप आपको क्लियर हो गया होगा। अब इस टेम्परेचर वाली कहानी को कंटिन्यू करते हैं अगली क्लास में, तो मिलते हैं अगली क्लास में। थैंक यू वेरी मच बच्चों।